chandrayaan 3 mission, vikram lander और रोवर प्रज्ञान पर मंडरा रहा खतरा, ISRO के पूर्व अध्यक्ष ने दिया अपडेट। तो नमस्कार दोस्तों, आज के स्टूडियो में हम जानेंगे कि कौन सा खतरा है जो chandrayaan 3 मिशन में आ रहा है। तो चलिए जानते हैं। ISRO ने विक्रम लैंडर और रोवर प्रज्ञान को 2 और 4 सितंबर को पूरी तरह चार्ज करने के बाद स्लीप मोड में डाल दिया था। दरअसल चंद्रमा पर रात हो चुकी थी, जिसके कारण वहाँ का तापमान माइनस डेढ़ सौ से माइनस दो सौ डिग्री तक पहुँच जाता है। ऐसे में उपकरणों को नुकसान पहुँचने का खतरा है। फिलहाल ISRO वैज्ञानिकों को वहाँ पर सूर्योदय का इंतजार है। 16 दिनों तक स्लीप मोड में रहे लैंडर प्रज्ञान ISRO एसएससी के पूर्व चेयरमैन श्री माधवन नायर ने न्यूज़ एजेंसी एएनआई से कहा कि विक्रम लैंडर और प्रज्ञान पिछले 16 दिनों से स्लीप मोड में है। इस दौरान सतह का तापमान 150 डिग्री सेल्सियस से अधिक था। ऐसे में बैटरी, इलेक्ट्रॉनिक्स और अन्य तंत्र कैसे काम करेंगे, यह एक चिंता का विषय है। इन्हें दोबारा शुरू करने के लिए सभी जांच पूरी, पूर्व चेयरमैन जी माधवन ने कहा। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर अब लगभग 2 सप्ताह से गहरी नींद में है। यह लगभग फ्रीजर से किसी चीज़ को निकालकर उसकी जांच करने और फिर इसका उपयोग करने की कोशिश करने जैसा है। वहाँ का तापमान माइनस वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस से अधिक हो गया होगा। उस तापमान में बैटरी, इलेक्ट्रॉनिक्स और अन्य तंत्र कैसे काम करेंगे? हालांकि इसे दोबारा शुरू करने के लिए सतह की पर्याय की जांच कर ली गई है, लेकिन फिर भी हम प्रार्थना कर रहे हैं कि उन्होंने कहा सौर ताप से वह उपकरण और चार्ज बैटरियां गर्म होगी। यदि ये दोनों सफलतापूर्वक चार्ज हो जाते हैं तो यह काफ़ी अच्छा रहेगा और संभावना बन जाएगी कि सिस्टम फिर से चालू हो जाएगा। एक बार यह चालू हो जाए तो हम अगले 14 दिनों में कुछ और दूरी तक घूम सकेंगे और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की सतह पर और अधिक डेटा इकट्ठा कर लेंगे। 23 अगस्त को हुई थी सॉफ्ट लैंडिंग। भारत का chandrayaan 3 मिशन 23 अगस्त को सफल हो गया, जब यान ने चांद के दक्षिण ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी। गौरतलब है कि चांद इस हिस्से पर पहुंचने वाला भारत पहला देश बन गया। चांद पर उतरने के बाद लैंडर और प्रवर और यान पर बहुत मौजूद अन्य पेलोड ने काफ़ी अहम डेटा भेजे थे, जिसके वहाँ की मिट्टी, खाना, खनिज आदि की जानकारी भी शामिल थी। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। ऐसी न्यूज़ पाने के लिए सब्सक्राइब करो। जय।